हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और स्वागत है आपका हिंदू न्यूज़ के एनालिसिस में, जिसमें हम लोग हिंदू के Articles को डिस्कस करते हैं और कभी-कभी Indian Express के Articles भी इंक्लूड हो जाते हैं। तो चलिए अब हम लोग सीधे Articles को डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं और उसके पहले हम लोग कोट को देखते हैं, जो हर वीडियो में हम लोग का काम सबसे पहला होता है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं। कोट के लिए मैं thank you बोलना चाहूँगा जागृति को। Thank you so much Jagriti. इसी तरह से आप प्लीज़ कोट्स वगैरह भेजते रहिए और बाकी लोगों से भी रिक्वेस्ट है। तो चलिए कोट को देखते हैं directly. When the dream in your heart is bigger than the environment you find yourself in, don't expect that anyone will support you. You must be your own cheerleader. तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ कहने का यह मतलब है कि जब आपकी जो आप जो ड्रीम देख रहे हैं, आप जो सपने देख रहे हैं, वो, वो आपके जिस एनवायरनमेंट में आप रह रहे हो उससे बड़ा होता है। तो क्या होता है कि हमें सपोर्ट नहीं मिल पाता अपनी फैमिली से या फिर अपने दोस्तों से या फिर इवन अपने कलीग से सपोर्ट नहीं मिलता। इसीलिए आपको खुद से मोटिवेटेड रहना है, खुद को पुश करना है और जो भी आपके टारगेट्स हैं उसको अचीव करना है। इसलिए यहाँ पे एंड में इन्होंने बोला है you must be your own cheerleader. आपको खुद को मोटिवेट करना पड़ेगा, खुद को चीयर करना पड़ेगा और जो भी टारगेट्स है आपको उसको अचीव करना पड़ेगा, तभी जाके आप फाइनली सक्सेस को पा पाओगे और फाइनली आप अपने आप को एक सक्सेसफुल इंसान बना पाओगे। ठीक है, तो चलिए हम लोग सब अब Article को देखना स्टार्ट करते हैं। आज टोटल 12 Articles हैं और इंपॉर्टेंट Articles हैं, तो चलिए शुरू करते हैं। तो हमारा जो आज का सबसे पहला Article है, हम देख सकते हैं यहाँ पे कि India China agree to hold more talks to resolve LAC stand off. तो यहाँ पे ऑब्वियसली यहाँ पे डिस्कशन चल ही रहा है अभी भी इंडिया और चाइना के बीच में कि किस तरह से हम लोग डिसएंगेजमेंट को आगे बढ़ाएँ और जो भी हमारा एलएसी स्टैंड ऑफ हुआ है उसको किस तरह से रिजॉल्व करें। तो यहाँ पे इन्होंने अग्री किया है कि और भी बातें करने की ज़रूरत है और बातें करके फिर यहाँ पे नेगोशिएशन टेबल पे लाके सभी चीज़ों का सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करेंगे। और यहाँ पे हम देख सकते हैं सब हेडिंग में बोला गया है कि कमांडर्स ने एक तरह से एम्फेसाइज किया है कि यहाँ पे जो भी हमें यहाँ डी एस्केलेशन का जो प्रोसेस है उसको एक्सपेडिशियस बनाना है, फेज्ड मैनर में बनाना है और स्टेप वाइज करना है। ठीक है, अब आगे यहाँ पे देख सकते हैं ये तीसरे राउंड में एक तरह से डिस्कशन हुआ है और इसके बेसिस पे ही यहाँ पे यह जो डिसीजन लिया गया है। अब यहाँ देख सकते हैं दोनों मिनिस्ट्री के साइड से जो एक तरह से आया है स्टेटमेंट। तो पहले हम लोग इंडियन मिनिस्ट्री का देखते हैं। तो इंडियन मिनिस्ट्री ने यह बोला है कि दोनों साइड ने यह एम्फेसिस किया है कि जो भी उन्होंने पहले डी एस्केलेशन को उन्होंने सोचा था उसको स्टेप वाइज मैनर में और फेज मैनर में इंप्लीमेंट करेंगे। ठीक है, और इसके अलावा आगे देखिएगा तो जो भी डिस्कशन हुआ है 17 जून को जो भी डिस्कशन हुआ है और ओवरऑल सिचुएशन को एक तरह से हैंडल किया जा रहा है और उसके बेसिस पे फिर जो डिसएंगेजमेंट करना है उसकी अंडरस्टैंडिंग को बना के फिर वो लोग इंप्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं। अब आगे यहाँ पे देखिएगा तो जो चाइनीज फॉरेन मिनिस्ट्री है उनके स्पोक्स पर्सन ने जो चीज़ बोला है यहाँ पे वही चीज़ सेम, सेम चीज़ रीइटरेट किया है इन्होंने कि दोनों साइड ने कंसेंसस पे बनाया है, कंसेंसस बना के वो लोग कोशिश कर रहे हैं कि जो भी चीज़ें वो, जो भी वहाँ पे स्टेप्स लिए जा रहे हैं वो एक, एक साथ बढ़ें और यहाँ पे वही है कि एक फाइनल सॉल्यूशन निकालने की कोशिश करें, जो भी जिससे फ़ायदा हमें यह हो कि डिसएंगेजमेंट का जो प्रोसेस है और डी एस्केलेशन का जो प्रोसेस है वो ईजिली हो पाए और बिना किसी लड़ाई के हो। तो आगे बढ़ते हैं, इसमें हमारे पास ज़्यादा कुछ न्यूज़ नहीं है।
नेक्स्ट हमारा जो आर्टिकल है वो इंपॉर्टेंट है। यहाँ देख सकते हैं कि जीएसटी रेवेन्यू जो है वो प्लंज कर गया है 41 परसेंट इन फर्स्ट क्वार्टर। तो पहले क्वार्टर का यहाँ पे डेटा आया है और देख सकते हैं 1.86 लाख करोड़ ही यहाँ पे कमाई हो पाई है, मतलब अप्रैल से लेकर जून के बीच में, जो कि नॉर्मली अगर आप देखिएगा तो इसी पीरियड में पिछले साल जो हुआ था वो 3.14 लाख करोड़ हुआ था। तो आप देख सकते हैं कि कितना सारा स्लम्प आया है, आप कह सकते हैं कि 41% का ड्रॉप आया है। और यहाँ आगे अगर आप देखिएगा तो यह जो डेटा है ऑब्वियसली यहाँ पे स्लम्प का जो बेसिक रीजन आप देख सकते हैं यहाँ पे वही है कि क्लियर इंडिकेशन है कि कोविड नाइन्टीन का इंपैक्ट के कारण ही यहाँ पे जो गवर्नमेंट रेवेन्यू है उसमें ज़्यादा स्लम्प देखा गया है, ठीक है। अब आगे यहाँ पे एक और चीज़ देख सकते हैं कि जो मिनिस्ट्री ने क्या किया, तो मिनिस्ट्री ने टैक्स फाइलिंग डेडलाइन को एक तरह से लॉकडाउन के पीरियड के कारण ही यहाँ पे इन्होंने अलाउ कर दिया था और थोड़ा रिलैक्स कर दिया था। और देख सकते हैं कि मार्च, अप्रैल और मई के जो रिटर्न्स है उसको एंड ऑफ द जून तक एक तरह से फाइल करने की बात कही गई है। तो ऑब्वियसली हम लोग जानते हैं कि सरकार को यहाँ पे रेवेन्यू क्रंच हो गया हुआ है, तो इस कारण से वो सारे, सारे जो भी स्टेप्स ले रही है जिससे जो भी टैक्स फाइलिंग में ज़्यादा परेशानी ना हो और लोगों से ऑब्वियसली टैक्स आएगा तो तभी जाके रेवेन्यू होगा सरकार के पास और फिर उसको इंप्लीमेंट भी कर पाएंगे, यूज़ भी कर पाएंगे। नेक्स्ट हमारा जो आर्टिकल है वो है यहाँ पे इंडिपेंडेंस डे से रिलेटेड। तो देख सकते हैं इंडिपेंडेंस डे इवेंट जो है वो रेड फोर्ट में होने वाला है, पर यहाँ पे भी बताया गया है कि वो लेस पॉम्पस अफेयर होगा इस बार इस साल। तो यहाँ कहने का मतलब क्या है कि ऑब्वियसली इसमें ज़्यादा चमक धमक नहीं मिलेगी। और यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो बोली गई है वो है कि बच्चों को इसमें हो सकता है कि कल्चरल प्रोग्राम में पार्टिसिपेट करने के लिए अलाउ नहीं किया जाएगा। तो ये एक इंपॉर्टेंट एक तरह से स्टेप है और ज़रूरी भी है, क्योंकि अगर आप देखिएगा तो बच्चे हैं और जो भी बुजुर्ग हैं उन लोग काफ़ी ज़्यादा कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक में एक, एक तरह से प्रोन है, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। आगे यहाँ पे देख सकते हैं वही है कि कोविड नाइन्टीन इंपैक्ट के कारण ये जो एनुअल इंडिपेंडेंस डे है इसके सेलिब्रेशन एक तरह से थोड़ा ठंडा पड़ गया है। अब आपको कमेंट सेक्शन में यह बताना है कि यह जो इंडिपेंडेंस डे सेलिब्रेशन है ये कौन सी मिनिस्ट्री इसके लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। मैंने आपको ऑलरेडी स्कीम्स वाले सीरीज में यह पढ़ाया हुआ है और जब मैंने आपको उस मिनिस्ट्री का इंट्रोडक्शन दिया था तो वहाँ पर मैंने क्लियरली बताया था, ठीक है। तो अगर आपको याद नहीं है तो आपको स्कीम्स वाले वीडियो भी देखने चाहिए और आपको तभी जाके जानकारी होगी। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे रिलेट भी कर सकते हैं उसको डायरेक्टली। अब यहाँ आगे बढ़ते हैं। आगे यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि जो भी वीवीआईपी गेस्ट होंगे उनको एक तरह से मतलब बुलाया जाएगा, तो वो भी लिमिटेड नंबर में बुलाया जाएगा और यहाँ पे वही है कि फिजिकल डिस्टेंसिंग के नॉर्म्स को एक तरह से फॉलो किया जाएगा। अब यहाँ पे अगर आप आगे देखिएगा तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि ऑफिसर जो है उन्होंने कंफर्म किया है कि जो रेड फोर्ट की सिक्योरिटी है उसको यहाँ पे डिफेंस मिनिस्ट्री ने टेक ओवर कर लिया है और वही है कि जो भी वहाँ से मतलब जो भी चीज़ें चाहिए होती हैं उसको मैनेज करने के लिए और सिक्योरिटी कवर को बनाने के लिए, तो उसके लिए उसके ऊपर में काम चालू हो चुका है। अब यहाँ सिक्योरिटी प्रिपरेशन के बारे में बताया जा रहा है कि सीसीटीवी कैमरा वगैरह इंस्टॉलेशन वगैरह जो है स्टार्ट हो चुका है। इसके बाद जो नेक्स्ट न्यूज़ हम देख सकते हैं, Pak increases troops at LOC. तो अभी क्या हुआ है, पाकिस्तान ने इंक्रीज कर दिया है number of troops along line of control, ठीक है। अब यहाँ देख सकते हैं अभी जो प्रेजेंट यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रूप्स है वो ऑब्वियसली यहाँ पे बढ़ा दिया इन्होंने और बढ़ाने बढ़ा के देख सकते हैं कि बालाकोट एयर स्ट्राइक जो हुआ था लास्ट ईयर, उतना उस टाइम पे जितने ट्रूप्स को उन्होंने किया था उससे ज़्यादा ही ट्रूप्स अभी आ चुके हैं। तो ये एक मतलब ऑब्वियसली सोचने वाली चीज़ है। अब यहाँ पे जो, जो, जो यह मूवमेंट हम लोग देख रहे हैं इसके ऊपर पहले से इंडिया को सतर्क रहना पड़ेगा और उसी हिसाब से प्रिपरेशन जो है वो करना पड़ेगा। और रफेल तो आ ही रहा है, ठीक है, तो वो तो हमारा आधा काम तो वहाँ पे ही सॉर्ट आउट हो जाएगा। तो चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पे पाकिस्तान के रेडार्स वगैरह भी अगर आप देखें तो वो अब फुल्ली एक्टिव हो चुका है उन सारे एरियाज में, तो ऑब्वियसली अब यहाँ पे सोचने वाली थोड़ी थोड़ा सिनेरियो बन चुका है। अब यहाँ पे देख सकते हैं कि स्कर्दू, स्कर्दू एयरबेस जो है ये कहाँ पे है, तो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। तो इसको याद रखिएगा कि स्कर्दू कहाँ पे है, तो ये पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में है और यह हो सकता है कि prelims में आपके क्वेश्चन बन के आ जाए। तो अब हम चलते हैं आगे। नेक्स्ट हमारा जो आर्टिकल है यह है Kerala village deploys robot nurses for patient care. तो ये हम लोगों ने इस तरह के नर्सेज को पहले भी देखा हुआ है, हम लोग जब पढ़ते थे न्यूज़ एनालिसिस में, तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यह जो नर्सेज है यह काम क्या करेंगे, तो ये मेडिसिन को पहुँचाएंगे, बेडशीट्स पहुँचाएंगे, खाना पहुँचाएंगे और जो सामान है यह आठ के जी के अराउंड यह एक तरह से उठा सकते हैं और यह जो भी सामान है उठा के पेशेंट तक पहुँचाएंगे। और इसके अलावा हम देख सकते हैं कि वही मेडिकल, मेडिकल सेंटर पर इनका इंप्लीमेंटेशन किया गया है। अब यहाँ पे देख सकते हैं एरावी पेरूर, ठीक है, एरावी पेरूर ग्राम में इसको इंप्लीमेंट किया गया है, ग्राम पंचायत में इसको इंप्लीमेंट किया गया। तो आप देख सकते हैं कि ग्राम पंचायत में भी इस तरह के इनोवेशंस जो हैं वो एक तरह से इंप्लीमेंट होते हैं। और ये जो ग्राम पंचायत है कहाँ है, तो केरला में है। अब यहाँ देख सकते हैं यहाँ पे बेसिकली दो रोबोट नर्सेज हैं जिनका नाम आशा दिया गया है, जिसका मतलब होता है होप, और इनको सक्सेसफुली डिप्लॉय किया गया है Covid nineteen first line treatment centre, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं थोटाक, थोटागद मेडिकल सेंटर जो कि एरावी पेरूर में है, ठीक है। तो sorry for the bad pronunciation. आगे देखते हैं, आगे बढ़ते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे पंचायत में आखिर इसको इंप्लीमेंट करने की ज़रूरत क्यों पड़ी, तो यहाँ पे ज़रूरत इसलिए पड़ी है क्योंकि एक हेल्थ केयर वर्कर थी, एक आशा एक्टिविस्ट थी जिसको हम लोग यहाँ पे जानते हैं accredited social health care social health activist. तो इनका वर्कर का आप देखिएगा तो इनको यह जो है टेस्ट पॉजिटिव आ गई थी। तो इसी तरह के जो मतलब सिचुएशंस हैं जो कि हेल्थ केयर वर्कर्स हैं वो पॉजिटिव ना आए, इसके लिए रोबोट वगैरह को यूज़ किया जा रहा है। और ऑब्वियसली यहाँ पे देख सकते हैं ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगी। अब यहाँ पे रोबोट के बारे में बताया जा रहा है कि ये रियल टाइम इंटरेक्शन भी देंगी with patient for their family members, और अगर पंद्रह किलोमीटर दूर रहें तो भी यह अच्छा खासा इंटरेक्शन दे सकती हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पे कि काफ़ी हेल्पफुल यहाँ पे यह जो रोबोट है। और आगे यहाँ एक और चीज़ है कि इसका जो मतलब प्राइस एक तरह से कॉस्ट किया गया है, ये मतलब पर रोबोट जो है वो नाइन्टी थाउजेंड रुपीज़ के आसपास आएगा। तो काफ़ी हेल्पफुल है और ऑब्वियसली इनोवेशन तो जो है वो उससे हम लोग जो भी हमारा हेल्थ केयर सिस्टम है वो बहुत ज़्यादा हेल्प, उनको हेल्प भी मिलेगा और ऑब्वियसली यहाँ पे इनोवेशन ज़रूरी भी है अभी। नेक्स्ट हमारा आर्टिकल है वो है फूड ग्रेन स्कीम से रिलेटेड। तो ये हम लोग ऑलरेडी जानते हैं, प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना। तो यहाँ पे food grain scheme meets less than fifteen percent of target. तो जो फिफ्टीन, जो टारगेट रहा है उसका सिर्फ फिफ्टीन परसेंट ही मीट हो पाया है। तो यहाँ पे टेबल के फॉर्म में इन्होंने शो किया है, तो टेबल में हम थोड़ा थोड़ा देख लेते हैं। तो टेबल में क्या है कि डिस्ट्रीब्यूशन टू बेनिफिशियरी यहाँ पे परसेंटेज के बेसिस पे बताया गया है। तो जीरो परसेंट में दो तीन स्टेट्स यहाँ पे आ रहे हैं, एक है आंध्र प्रदेश, दूसरा है गोवा और तीसरा है तेलंगाना। तो इसको याद रखिएगा। इसके बाद अगर मोर देन फिफ्टी परसेंट देखें, क्योंकि बीच वाले स्टेट्स में हमें याद करने की जरूरत नहीं है, तो मोर देन फिफ्टी परसेंट जहां पे बेटर इंप्लीमेंटेशन हुआ है उसको भी ध्यान में रखना है। तो हरियाणा, नागालैंड, हिमाचल प्रदेश और राजस्थान में काफ़ी अच्छा इंप्लीमेंटेशन हुआ है और राजस्थान में सबसे अच्छा इंप्लीमेंटेशन हुआ है ninety five point one percent. आप देख सकते हैं कि कितना बड़ा यहाँ पे जंप है।
तो यहाँ पे आगे पढ़ते हैं हम लोग, तो यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि यह जो स्कीम स्कीम लॉन्च किया गया जिसमें हम लोग एक तरह से देख रहे हैं कि फ्री राशन जो है वो एट करोड़ माइग्रेंट्स को प्रोवाइड किया गया अंडर आत्मनिर्भर पैकेज। तो यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि सिर्फ फिफ्टीन परसेंट मतलब लेस देन फिफ्टीन परसेंट टारगेट जो है वो अचीव हो पाया है। और यह डेटा किन्होंने प्रोवाइड किया है, तो फूड मिनिस्ट्री ने प्रोवाइड किया है। अब यहाँ पे वही चीज़ है कि स्कीम बताया जा रहा है कि यह जो स्कीम है हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि हमारे फाइनेंस मिनिस्टर द्वारा इसको अनाउंस किया गया था, जिससे जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनको राशन कार्ड के बिना होने के बाद भी उनको सपोर्ट किया जा सके। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब आगे यहाँ पे एक और चीज़ देखिए, यहाँ पे स्टेट गवर्नमेंट ने देखा जा रहा है कि बहुत सारे स्टेट गवर्नमेंट ने डिस्ट्रीब्यूट नहीं किया अपना full component of food allocate जो किया गया था उनको आत्मनिर्भर पैकेज के अंदर में। और यहाँ पे वही है कि यह इसलिए हो पाया क्योंकि उनको पास उतना माइग्रेंट्स ही नहीं थे जिनको वो खाना देंगे। तो इस रीजन से यहाँ पे आप कह सकते हैं कि ऑब्वियसली फुल डिस्ट्रीब्यूशन जो है अचीव नहीं हो पाए। अब यहाँ पे तेलंगाना का यहाँ पे इन्होंने केस बताया हुआ है कि तेलंगाना ने क्या किया, तो तेलंगाना ने इंटायर एलोकेशन ऑफ ग्रेन को उन्होंने एक तरह से लिफ्ट कर लिया और ले लिया। और यहाँ पे वही है कि आत्मनिर्भर स्कीम के अंदर में फिर यहाँ पे उन्होंने उसको डिस्ट्रीब्यूट नहीं कर पाए सारे बेनिफिशियरीज को। तो यहाँ पे एक ऑब्वियसली इनके ऊपर क्वेश्चन मार्क आ जाता है और वही है कि आगे चल के इंप्लीमेंटेशन को सुधारने की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत पड़ेगी। नेक्स्ट हमारा जो आर्टिकल है हम देख सकते हैं यहाँ पे convalescent plasma for those not responding to steroids, और ये गवर्नमेंट ने बोला है। तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि कॉन्वालेसेंट प्लाज्मा किस तरह से हेल्प करता है जो भी कोविड पेशेंट है। तो इसी से रिलेटेड यहाँ पे बताया गया कि अगर किसी पेशेंट पे स्टेरॉइड्स जो है वो काम नहीं कर रहे तो उसमें यहाँ पे कॉन्वालेसेंट प्लाज्मा थेरेपी जो है वो यूज़ किया जाएगा। और यहाँ पे हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि कॉन्वालेसेंट प्लाज्मा जो है यहाँ पे it may be considered for COVID nineteen patients with moderate symptoms, जिनका कंडीशन अगर आप देखिएगा जो एक तरह से इंप्रूव नहीं हो रहा है, मतलब oxygen requirement is progressively increasing, तो इस केस में वही है कि स्टेरॉइड्स यूज करने पर भी अगर नहीं होता है तो उस केस में दिया जाएगा। और यह किन्होंने एडवाइजरी दी है, तो central drug standard control organisation biological division ने बोला है। अब आगे यहाँ पे देख सकते हैं कि लास्ट वीक ही हेल्थ मिनिस्ट्री ने एक तरह से गाइडलाइन लॉन्च किया था और बताया था कि जो भी क्लिनिकल मैनेजमेंट प्रोटोकॉल है कोविड नाइन्टीन का, तो उसके बारे में यहाँ पे बताया कि सर्टेन थेरेपीज़ को यहाँ पे यूज़ किया जा सकता है। और यहाँ पे वही है कि यहाँ पे कॉन्वेसेलेंट प्लाज्मा थेरेपी को भी यहाँ पे इन्होंने एक तरह से ऑफ लेवल के फॉर्म में यहाँ पे अलाउ किया हुआ था। तो ये हो गया हमारा न्यूज़। आगे बढ़ते हैं, इसमें और भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स नहीं है कुछ। नेक्स्ट हमारा जो आर्टिकल है वो है कि जो यूएस सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है माइक पॉम्पियो, उन्होंने हेल किया है इंडिया का जो बैन लगाया है उन्होंने 59 ऐप्स पे, और उसमें बहुत सारे चाइनीज ऐप भी इंक्लूडेड हैं। तो यहाँ पे वही है कि इनका कहना है कि it will boost India's integrity and national security. और यहाँ पे वही है कि एक तरह से अगर आप देखिएगा तो आज आज ही मैं एक, एक दो आर्टिकल पढ़ रहा था और एक वीडियो भी देखा था, तो उसमें बहुत अच्छे तरीके से समझाया हुआ था कि इंडिया और देख सकते हैं अभी जो ये तीन तीन एक तरह से मतलब आप बोल सकते हो कि तीन लोग हैं यहाँ पे खड़े, तीन कंट्रीज जो हैं इंडिया, चाइना और यूएसए, ठीक है। तो यहाँ पे केस यह है कि ऑब्वियसली इंडिया और चाइना का अगर आप रिलेशनशिप देखिएगा तो हमेशा से हमारा मतलब अगर आप देखिएगा तो दुश्मन की तरह ही हम लोग हम हम लोगों का रिलेशनशिप रहा है। भले हम लोग बहुत कोशिश करते आए हैं, पर अभी भी आप सिनेरियो देखिएगा तो काफ़ी टेंशन बनी हुई है। फिर अगर आप यूएस और चाइना का रिलेशनशिप देखिएगा तो उन दोनों के बीच का रिलेशनशिप एक तरह का ऐसा है कि वो लोग कॉम्पिटिटर की तरह हैं, ठीक है। यूएस अगर देखिएगा तो यूएस एक तरह से नंबर वन पे पोजीशन पे अभी प्रेजेंट में है, पर वो ये कि चाइना क्या कर रहा है, चाइना उनको टफ कॉम्पिटिशन प्रोवाइड कर रहा है, तो इसलिए दोनों के बीच में ट्रेड वॉर टाइप की सिचुएशन क्रिएट हो गई हुई है। पर वही अगर आप देखिएगा इंडिया और यहाँ पे इंडिया और यूएस के बीच में रिलेशनशिप, तो इंडिया और यूएस के बीच का रिलेशनशिप थोड़ा अलग टाइप का है। आप इसको ना ही दोस्ती का कह सकते हैं और ना ही दुश्मनी का कह सकते हैं। और आ, मतलब सिचुएशन ऐसा है कि इंडिया और यूएस का रिलेशनशिप को आप बोल सकते हैं कि ये पार्टनरशिप का रिलेशनशिप है। मतलब जब भी जो भी फेवरेबल सिनेरियो होता है तो अगर इंडिया को हेल्प जरूरत पड़ती है तो यूएस पार्टनरशिप दिखा देता है, और जब यूएस को ज़रूरत पड़ती है तो इंडिया पार्टनरशिप अपने साइड से दिखा देता है। तो ये बहुत ही अच्छा एक आर्टिकल मैंने देखा था तो मुझे अच्छा लगा तो मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट आर्टिकल जो है वो ministry reconstitute central zoo authority, और यहाँ पे बताया गया है कि new faces include a microbiologist. तो यहाँ पे इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री ने रिकॉन्स्टिट्यूट किया है सेंट्रल जू अथॉरिटी को, और यहाँ पे क्या किया है इन्होंने एक एक्सपर्ट को यहाँ पे इंक्लूड किया है from the school of planning and architecture Delhi से। और ये कौन है, तो ये एक माइक्रो मॉलिक्यूलर बायोलॉजिस्ट हैं। और अब हम लोग जानेंगे कि आखिर ये सेंट्रल जू अथॉरिटी क्या है। तो सेंट्रल जू अथॉरिटी जो है एक स्टैट्यूटरी बॉडी है, ठीक है, इनको इसको एक एक्ट के द्वारा क्रिएट किया गया है। और इसका जो चेयर रहते हैं, मतलब ऑब्वियसली जो चेयरमैन होंगे वो कौन होंगे, तो इन्वायरमेंट मिनिस्टर होते हैं। और इनका अगर आप देखिए इसकी ड्यूटी क्या है, तो इसकी ड्यूटी है कि किस तरह से जूज को जो ऑल ओवर दी कंट्री है उसको रेगुलेट किया जाए, ठीक है। तो ये इसका टास्क हो गया। अब यहाँ पे अथॉरिटी में देख सकते हैं कि यह जो अथॉरिटी है इसका काम क्या होगा, तो यह गाइडलाइंस और प्रेस्क्राइब करता है रूल्स को अंडर विच एनिमल्स को एक तरह से ट्रांसफर किया जा सकता है, zoo zoo to zoo nationally भी किया जा सकता है और इंटरनेशनली भी किया जा सकता है। तो कौन कंट्रोल करेगा, तो सेंट्रल जू अथॉरिटी यह काम करेगा। अब यहाँ पे बताया जा रहा है कि चेयरमैन को अगर हटा दे तो चेयरमैन के अलावा दस मेंबर्स होते हैं और एक मेंबर सेक्रेटरी भी होता है, तो टोटल ट्वेल्व मेंबर्स हो गए इसमें, ठीक है। तो ये एक इंपॉर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन और अथॉरिटी हो गया, तो इसके बारे में थोड़ी जानकारी होनी चाहिए। तो prelims पर्सपेक्टिव से बिल्कुल सेंट्रल जू अथॉरिटी को ध्यान में रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, आगे देख सकते हैं यहाँ पे कि Merkel urges EU to prepare for possibility of a no deal Brexit. तो यहाँ पे हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि ब्रेग्जिट काफ़ी टाइम से चला आ रहा है और अभी तक मतलब अगर आप देखिएगा तो अभी तक हंड्रेड परसेंट ब्रेग्जिट जो है वो इंप्लीमेंट नहीं हो पाया। तो यहाँ पे वही है कि the bloc and UK, the bloc का मतलब ऑब्वियसली ईयू हो गया। तो यहाँ पे अब इनके पास दोनों के पास टाइम जो है वो एंड ऑफ दिसंबर तक ही है, जिसके बीच वो एक तरह से अगर कोई पैक्ट बना ले तो बेटर होगा, नहीं तो बिना डील के ब्रेग्जिट हो जाएगा। अब जैसा स्वाति ने बताया था आपको आपको मतलब मुझे बताया था और मुझे बोला था कि सभी को होमवर्क भी देने के लिए, तो मैं वहाँ पे आपको एक होमवर्क यह देता हूँ कि ब्रेग्जिट के बारे में आप थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा नॉलेज आप ज़रूर रखें। अगर हो सके तो आर्टिकल्स को पढ़ लें, एक दो आर्टिकल आपको दृष्टि और बहुत सारे वेबसाइट पर मिल जाएगा ईजिली, तो वहाँ से आप पढ़ के थोड़ा बेसिक अपना ठीक कर लें। और अभी देखें यहाँ पे कि यह जो नो नो डील सिनेरियो में क्या इंपैक्ट है और डील सिनेरियो में क्या इंपैक्ट है और इंडिया के ऊपर क्या इंपैक्ट पड़ने वाला है, ताकि आपका जो एक तरह से रिविजन हो जाए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ पे, तो आगे जो यहाँ पे डिटेल्स एक्स्ट्रा दिया हुआ है कि यूरोपियन यूनियन को बोला गया है कि यहाँ पे बहुत ज़रूरी है कि वो मतलब प्रिपेयर करे एक पॉसिबिलिटी के हो सकता है कि आगे चल के यहाँ पे कोई भी डील ना हो। तो यहाँ पे ऑब्वियसली इसके कारण यू, यू को भी काफ़ी सारा नुकसान उठाना पड़ सकता है और इवन यूके को भी उठाना पड़ सकता है। तो इसीलिए यहाँ पे ईयू और जर्मनी जो है एक तरह से प्रिपेयर करने की बात कही गई है कि अगर कोई एग्रीमेंट नहीं भी रीच होता तो उस केस में हमें तैयार रहना पड़ेगा। अब ब्रिटेन का अगर आप देखिएगा तो Britain officially completed its delayed departure from European integration project on January thirty first. तो जनवरी थर्टी फर्स्ट को एक तरह से उन्होंने ऑफिशियल डिपार्चर कर लिया, पर यहाँ पे वही है कि अभी तक जो फाइनल डील के साथ जो है वो ब्रेग्जिट वाला हंड्रेड परसेंट नहीं हुआ है। तो इसलिए यहाँ पे वही बताया गया है कि लंदन और ब्रुसेल्स को ज़रूरी है कि एंड ऑफ दिसंबर के पहले एक, अ, ब्रांड न्यू एग्रीमेंट बना लें और इसके अलावा वही है कि जो भी इनका सेंचुरी लॉन्ग रिलेशनशिप है इसके बेसिस पे यहाँ पे बनाए, नहीं तो हो सकता है कि वही ऑब्वियसली कोई डील नहीं हुआ तो उसके बाद बहुत सारे रिपरकशंस हो जाएंगे। और यहाँ पे आगे अगर आप देखिएगा तो deal would have to be done by autumn to give national parliaments as well as the EU parliament enough time to ratify the agreement. तो ऑटम तक मतलब हो सकता है अब अक्टूबर के पहले तक यहाँ पे करने की बात बोली जा रही है ताकि उसको रेटिफाई भी दोनों पार्लियामेंट के द्वारा किया जा सके। नेक्स्ट न्यूज़ हम देख सकते हैं यहाँ पे कि more private train soon on track. तो यहाँ पे वही बताया गया है कि बहुत सारे ट्रेन अब प्राइवेट वाले भी आने वाले हैं। तो सबसे पहली चीज़ हम लोग देखते हैं यहाँ पे कि सब हेडिंग क्या है। तो सब हेडिंग में देख सकते हैं कि initiative seeks to introduce modern technology, reduce transit time and provide enhance safety. तो यहाँ पे यही सारी चीज़ें एक फैसिलिटी जो है देने की बात कही गई है। देख सकते हैं मॉडर्न टेक्नोलॉजी यहाँ पे इंप्लीमेंटेशन की बात कही गई है और इसके अलावा ट्रा-, ट्रांजिट टाइम को रिड्यूस करने की बात कही गई है और सेफ्टी प्रोवाइड प्रोविजंस को एक तरह से एनहांस करने की बात कही गई है। अब जैसे यहाँ पे आप इमेज देख सकते हैं लखनऊ दिल्ली तेजस एक्सप्रेस का है, जिस जो कि पहला प्राइवेट ट्रेन था जो कि रन किया था हमारी कंट्री में। तो देख सकते हैं कितना अच्छा और कितने बेहतर तरीके से इन्होंने स-, मतलब बनाया हुआ है। काफ़ी, अ, मतलब इवन आप नोटिस करेंगे तो ये बिल्कुल, अ, फ्लाइट जैसा सिनेरियो यहाँ पे है, टीवी वगैरह सब कुछ लगा हुआ है। तो आप वही है कि ये ध्यान रखिएगा कि पहला ये फर्स्ट ट्रेन था और लखनऊ तेजस, अ, लखनऊ दिल्ली तेजस एक्सप्रेस, ठीक है। आगे यहाँ पे देखते हैं तो आगे यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि रेलवेज ने इस तरह का जो क-, प्रोसेस है उसको किक स्टार्ट कर दिया है, जिसमें जो, अ, मतलब प्राइवेट प्लेयर्स हैं वो भी एक तरह से ट्रेन्स को चला सकेंगे। और यहाँ पे वही है कि यह जो सर्टेन ट्रेन्स को चलाने की बात कही गई है या ऑन इट्स नेटवर्क, तो यह कैसे होगा, तो ऑब्वियसली रिक्वेस्ट फॉर क्वालिफिकेशन अंतर्गत होगा। और यहाँ पे वही है कि ऑपरेशन ऑफ पैसेंजर ट्रेन जो किया जाएगा on hundred routes with one fifty modern train, तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। अब यहाँ पे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज ने बोला है कि पहला इनिशिएटिव है जिसमें प्राइवेट इन्वेस्टमेंट को एक तरह से बुलाया जा रहा है, जिसमें वह पैसेंजर ट्रेन को एक तरह से रेलवे नेटवर्क के ऊपर में रन कर सके। और यहाँ से क्या होगा, तो यहाँ से private investment of around thirty thousand crore जो है वो बुलाया जा सकेगा। अब यहाँ पे एडेड ऑब्जेक्टिव्स क्या है, तो हम लोगों ने ऊपर में छोटे-छोटे ऑब्जेक्टिव्स देख लिए, पर यहाँ एडेड ऑब्जेक्टिव्स भी देख लेते हैं। तो इस इनिशिएटिव से फायदा क्या होगा, तो मॉडर्न टेक्नोलॉजी एक तरह से इंट्रोड्यूस हो पाएगा। और इसके अलावा हम लोग देख सकते हैं कि मेंटेनेंस में भी एक तरह से यहाँ पे रिडक्शन आएगा, ज़्यादा मतलब ऑब्वियसली, अ, मेहनत नहीं करनी पड़ेगी। फिर ट्रांजिट टाइम कम होगा, बूस्ट होगा जॉब क्रिएशन में, जो कि बहुत ज़्यादा अभी इंपॉर्टेंट है प्रेजेंट सिनेरियो में। आगे यहाँ पे देख सकते हैं एनहांस सेफ्टी रहेगा, फिर वर्ल्ड क्लास ट्रेवल एक्सपीरियंस भी प्रोवाइड किया जा सकेगा पैसेंजर को, तो यहाँ पे हम लोग ऑब्वियसली देख सकते हैं। और इसके अलावा जो भी हमारा डिमांड सप्लाई डेफिसिट है उसको भी रिड्यूस किया जा पाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे दिल्ली लखनऊ तेजस एक्सप्रेस के बारे में बताया कि यह पहला ट्रेन था और जो कि इंडियन रेलवेज में ऑपरेट ऑपरेट किया गया था प्राइवेट तौर पे। और यहाँ पे कौन ऑपरेट कर रहा था? तो obviously Indian Railways Catering and Tourism Corporation, जिसको आईआरसीटीसी बोलते हैं, इन्होंने ये किया। और आगे अगर आप देखिएगा यहाँ पे, तो यहाँ पे वही बोला जा रहा है कि इसके अलावा मुंबई अहमदाबाद तेजस एक्सप्रेस और काशी महाकाल एक्सप्रेस जो कि वाराणसी से इंदौर चलता है, इन दोनों का भी यही मतलब ऑब्वियसली प्राइवेटली ऑपरेटेड है। तो ये हो गया पहला वाला, बिल्कुल ध्यान में रखिएगा आप। नेक्स्ट न्यूज़ पे चलते हैं। नेक्स्ट न्यूज़ जो कि हमारा आखिरी न्यूज़ है आज का, यहाँ देख सकते हैं कि two more species added to India's list of butterflies. और यहाँ पे नाम जो है वो थोड़ा देख लेते हैं, तो नाम क्या है, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि लेपिडो लेपिडोप्टेरिस्टिस्ट, ठीक है, lepidopterist have discovered the striped hairstreak और इसके बाद एल्यूसिव प्रिंस या अरुणाचल प्रदेश में ढूंढा गया है। और यहाँ पे एक तरह से दो नए स्पीसीज ये ढूंढे गए हैं। अब यहाँ पे आगे देख सकते हैं लेपिडोप्टेरिस्टिस्ट क्या होते हैं, तो ऑब्वियसली ये मतलब बटरफ्लाई से रिलेटेड जो भी यहाँ पे स्टडीज़ करते हैं उन्हीं को बोला जाता है। और आगे यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे इसके बारे में बताया गया है कि एक तो है striped hair strike hair streak जो जो कि जिसका पहला रिकॉर्ड अगर आप मानिएगा तो जापान में यहाँ ढूंढा गया था, जो कि हनान प्रोविंस ऑफ चाइना में आता है, ठीक है, जापानीज एंटोमोलॉजिस्ट द्वारा ढूंढा गया था हनान प्रोविंस में। और ये हेनान प्रोविंस कहाँ पे है, तो चाइना में है, ठीक है। तो एक पहली चीज़ आपको ध्यान रखना है। और दूसरा जो ढूंढा गया है यहाँ पे एल्यूसिव प्रिंस के बारे में बताया गया है, जो कि वियतनामीज कनेक्शन इसके इसके बारे में बोला जा रहा है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि it was thought that it was more familiar to the black prince, जो कि हमें ईस्टर्न हिमालयाज में मिलता है। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। स्ट्राइप्ड हेयर स्ट्रीक के बारे में वही बताया जा रहा है कि यहाँ पे अगर आप देखिएगा तो विजयनगर बॉर्डरिंग जो म्यांमार है यहाँ पे पाया जाता है, और वही एल्यूसिव प्रिंस का बताया जा रहा है यहाँ पे कि मियाओ में मिलता है ये, और इसके बाद इसके पेरीफेरी में मिलता है, जो कि आप देख सकते हैं नामदफा नेशनल पार्क। तो अब आप कमेंट सेक्शन में मुझे बताइए कि नामदफा नेशनल पार्क कहाँ पे है, ठीक है, इससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा। अब नीचे यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे बताया जा रहा है कि गवर्नमेंट ने इसके ऊपर फोकस अच्छे तरीके से किया, और यहाँ पे ज़रूरत भी यह है कि जो भी वॉलंटियर्स हैं और सिटीजन साइंटिस्ट हैं उनको सपोर्ट किया जाए, क्योंकि ऑब्वियसली यही सारे जो सिटीजन साइंटिस्ट और वॉलंटियर्स हैं एक तरह से इस तरह की चीज़ों को ढूंढने में मदद कर रहे हैं। तो यहाँ पे फायदा क्या होगा, तो इससे मदद यही मिलेगी कि बूस्ट होगा इको टूरिज्म और साथ के साथ जो भी रेगुलर साइंटिफिक रिसर्चेज हैं उसको भी सपोर्ट मिल पाएगा। आगे यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि दोनों जो बटरफ्लाई हैं यहाँ पे बताया जा रहा है कि इसकी रीडिस्कवरी हुई है, और यहाँ पे ऑब्वियसली असम का जो नील बैक एक तरह से नॉन वेनमस इसके स्नेक था, जो कि इनको यहाँ पे गेलिंग एरिया ऑफ अरुणाचल प्रदेश में ढूंढा गया था आफ्टर 129 ईयर्स, तो इसको ही एक तरह से फॉलोअप आप इसको मान सकते हैं। तो इसको भी ध्यान में रखना है आपको, नील बैक कहाँ पे आ गया था, तो नील बैक पहली चीज़ तो नॉन वेनमस स्नेक है और गेलिंग एरिया ऑफ अरुणाचल प्रदेश में पाया गया था आफ्टर 129 ईयर्स, ठीक है। तो इसी के साथ हमारा जो आर्टिकल का डिस्कशन है यहीं पे खत्म होता है। तो अब हम लोग इस वीडियो को रैप अप करते हैं। और एक और चीज़ मैं आपको बोल देना चाहूँगा कि अभी क्वेश्चंस मैं इसलिए नहीं दे रहा हूँ, जब तक आपके कॉपीज रिव्यू नहीं हो जाएंगे तब तक क्वेश्चन देने का कोई सेंस नहीं बनता है। और इसके इसी बीच में बाकी एडमिन्स भी आ जाएंगे तो बेटर रहेगा, जो कि आ, मतलब ऑब्वियसली रिव्यू करने के लिए आ जाएंगे। और इतना तो मैं हंड्रेड एंड टेन परसेंट श्योर हूँ कि मैं अगर रिव्यू करना स्टार्ट करूँगा तो बाकी एडमिन्स भी आ जाएंगे। तो मैं कोशिश अपने साइड से यही करूँगा कि रिव्यू जो है वो जल्दी से जल्दी हो जाए, तो इसकी चिंता आप मत करिएगा। वीडियोज़ को भी बहुत सारे वीडियोज़ अब हो गए हैं बनाने को, तो उसके ऊपर भी फोकस अभी करना है। तो चलिए अब नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। Thank you for watching.